फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे famous Anglo Indian author Ruskin Bond की एक शॉर्ट स्टोरी के बारे में, जिसका नाम है The Blue Umbrella. इसे 1980 में लिखा गया था और साथ ही इसे पब्लिश किया गया था उनकी शॉर्ट स्टोरी की एक कलेक्शन में, जिसका नाम था चिल्ड्रंस ऑमनीबस। ये जो स्टोरी थी ये बहुत पॉपुलर रही थी और 2005 में इस पर एक मूवी भी बनी थी इसी नाम से, The Blue Umbrella नाम से। अब अगर बात करें इस स्टोरी की थीम की, तो इस स्टोरी में ग्रीड और सेल्फलेसनेस जैसी थीम्स को एक्सप्लेन किया गया है। इस स्टोरी में जैसा कि हम टाइटल से पढ़ सकते हैं, एक ब्लू अम्ब्रेला के बारे में बताया गया है और वो ब्लू अम्ब्रेला एक छोटी बच्ची को मिलता है और कैसे धीरे-धीरे बहुत सारे इवेंट्स होते हैं जिससे उस बच्ची की लाइफ में भी कुछ चेंजेस आते हैं और उसके आसपास के लोगों में भी चेंजेस आते हैं। ये सब कुछ हम इस स्टोरी में पढ़ेंगे। अब अगर बात करें राइटर की, तो Ruskin Bond एक एंग्लो इंडियन ऑथर थे। उनका जन्म हुआ था 19 मई 1934 में और वो बहुत ही ज़्यादा फेमस हैं अपने फिक्शनल कैरेक्टर रस्टी के लिए। उन्हें कई सारे अवार्ड्स दिए गए हैं जिसमें साहित्य अकेडमी अवार्ड, पद्मश्री और पद्म भूषण शामिल हैं। साथ ही बात करें उनकी फेमस वर्क्स के बारे में तो उसमें our trees still grow in Dehra, a plight of pigeons, the blue umbrella, ये सभी शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं और अब इस स्टोरी को समझने की कोशिश करते हैं। इस कहानी की शुरुआत होती है हिमाचल प्रदेश के एक गांव में जिसका नाम है Gharwal. इस गांव में एक विडो वुमेन रहती है, यानी एक ऐसी औरत जिसके हस्बैंड की डेथ हो चुकी है, अपने दो बच्चों के साथ। एक बेटा है जिसका नाम है विजय, लेकिन सब उसे प्यार से बिजू बुलाते हैं, और एक 10 साल की बेटी है जिसका नाम है बिनिया देवी, लेकिन सभी उसे प्यार से बिनिया बुलाते हैं। और हमारी स्टोरी की मेन कैरेक्टर, हमारी प्रोटैगोनिस्ट, ये बिनिया ही है। हमें बिनिया के बारे में बताया जाता है कि उसे पहाड़, जंगल ये सभी बहुत पसंद हैं, उसे इसमें बड़ा मज़ा आता है यहाँ घूमने में, जबकि नए लोगों से मिलना, शहर में जाना, ये सारी चीज़ें उसे नर्वस करती हैं। बिनिया जहाँ रहती है वहाँ से कुछ दूरी पर एक शहर है जो कि एक बहुत ही फेमस टूरिस्ट स्पॉट है और बहुत सारे लोग अक्सर वहाँ घूमने आते रहते हैं, लेकिन बिनिया को वहाँ जाना पसंद नहीं। अब कहानी आगे बढ़ती है और हमें बताया जाता है कि बिनिया के पास दो गाय हैं, जिसमें से एक का नाम है नीलू और दूसरी का नाम है गौरी। और अक्सर बिनिया जो है उन गायों को चराने के लिए पहाड़ पर ले जाया करती है। साथ ही अगर देर रात तक ये गाय लौट कर नहीं आते हैं तो ये बिनिया की जिम्मेदारी है कि वो गायों को ढूंढ कर वापस घर लाए।
तो ऐसे ही एक दिन बिनिया अपनी गायों को ढूँढने के लिए पहाड़ पर जाती है और वहाँ पर उसे कुछ टूरिस्ट मिलते हैं जो पिकनिक कर रहे होते हैं। ऐसे तो बिनिया जल्दी टूरिस्ट के पास नहीं जाती, उसे शर्म आती है, वो नर्वस हो जाती है, लेकिन उस दिन उसकी नज़र एक औरत पे पड़ती है, एक टूरिस्ट वुमेन पे, जिसके पास एक ब्लू कलर का अम्ब्रेला रहता है। वो अम्ब्रेला किसी मामूली अम्ब्रेला की तरह नहीं रहता, साइज़ में थोड़ा छोटा रहता है, उसका डिज़ाइन एक फ्लावर की तरह रहता है और वो बहुत ज़्यादा सुंदर रहता है। तो बिनिया जैसे ही उसे देखती है, वो उस अम्ब्रेला को पसंद कर बैठती है, उसे वो अम्ब्रेला बहुत अच्छा लगता है। और इसलिए बिनिया जो है अपनी नर्वसनेस को पीछे छोड़कर, अपनी शाइनेस को छोड़कर वो पेड़ों के पीछे से बाहर आती है और उस अम्ब्रेला को, उस छाते को देखने लगती है। तभी वो वुमेन जिसका वो अम्ब्रेला रहता है, उसकी नज़र बिनिया पर पड़ती है और वो देखती है कि बिनिया अपने गले में एक लेपर्ड क्लॉ का पेंडेंट पहनती है। लेपर्ड का जो पंजा होता है उसका एक पेंडेंट, जो कि एक तरह का अंधविश्वास है कि वो बैड लक को दूर करता है, ऐसा एक पेंडेंट वो पहनी रहती है। तो वो औरत जो है वो चाहती है कि बिनिया उसे वो पेंडेंट दे दे और इसके बदले में वो उसे पैसे देती है, लेकिन बिनिया पैसे देने से मना कर देती है और कहती है कि वो पेंडेंट तभी देगी अगर उसे बदले में वो नीला छाता, वो Blue Umbrella मिलेगा। पहले तो ये वुमेन रेडी नहीं होती, लेकिन थोड़ी देर बाद वो हार मानकर अपना छाता बिनिया को दे देती है और बदले में उससे वो पेंडेंट ले लेती है। बिनिया इससे बहुत खुश हो जाती है और खुशी-खुशी अपने घर आ जाती है, क्योंकि वो छाता अब उसे मिल चुका था। अब कहा जाता है कि जैसे ही बिनिया अपने घर आती है उस छाते को लेकर, सभी लोग उसकी तरफ देखते रहते हैं, क्योंकि इतना सुंदर छाता किसी के भी पास घर में नहीं था। उस पूरे गांव में किसी के पास इतना सुंदर छाता नहीं था। बहुत सारे अमीर लोग थे, पुजारी थे, लेकिन किसी के पास इतना सुंदर छाता नहीं था। सब वो बड़ा सा ब्लैक कलर का जो अम्ब्रेला होता है वो रखते थे। अब इसी समय में हमें बताया जाता है एक और कैरेक्टर के बारे में, जिसका नाम है राम भरोसा। वो गांव के बाहर ही एक छोटी सी चाय की दुकान चलाता था। जब वहां पर टूरिस्ट की बस उस गांव के बगल से गुजरती थी तो अक्सर वो राम भरोसा की दुकान पर रुककर चाय पिया करते थे। साथ ही राम भरोसा अपने दुकान में कुछ राशन का भी सामान रखता था और इस तरह से धीरे-धीरे वो काफ़ी फेमस हो चुका था पूरे गांव में। तो जब उसकी नज़र बिनिया पर पड़ती है तो उसे वो अम्ब्रेला बहुत पसंद आता है। वो कोशिश करता है कि ये जो अम्ब्रेला है बिनिया उससे दे दे। वो उसके बदले में बिनिया को कुछ पैसे भी देता है, चॉकलेट्स भी ऑफ़र करता है, लेकिन बिनिया जो है वो अपना छाता, अपना अम्ब्रेला किसी को देने के लिए तैयार नहीं होती है।
अब इस बीच में बहुत सी घटनाएँ घटती हैं। ये जो अम्ब्रेला है, एक बार हवा इसे उड़ा देती है और वो खाई में गिरने वाला रहता है, लेकिन बिन्या उसे बचा लेती है। साथ ही एक बार एक सांप भी बिन्या पर अटैक करता है, लेकिन अपने अम्ब्रेला की मदद से बिन्या जो है वो अपने आप को उस सांप से बचा लेती है। तो धीरे धीरे हमें बताया जा रहा है कि कैसे ये जो अम्ब्रेला है वो बिन्या की लाइफ में बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस रखने लगा है। साथ ही ये भी बताया जाता है कि गांव में जितने भी एडल्ट हैं उनके मन में एक तरह की जलन, एक jealousy हो गई है बिन्या के लिए, क्योंकि किसी के पास भी उतना सुंदर छाता नहीं है। जबकि जो बच्चे हैं वो बिल्कुल जैसे कहा जाता है मन के सच्चे होते हैं। वो तो बिन्या के इस छाते की बहुत तारीफ़ करते हैं और बदले में बिन्या उन्हें वो छाता उठाने भी देती है, कुछ देर के लिए यूज़ भी करने देती है। अब इस बीच में पता चलता है कि ये जो राम भरोसा है, इसका जो क्रेज़ था बिन्या के इस अम्ब्रेला के लिए वो कम नहीं होता। वो कोशिश करता है बिज्जू को उधार देने का कि बिज्जू उससे बहुत ज़्यादा उधार ले ले और बदले में उसे वो छाता मिल जाए, लेकिन बिज्जू चूंकि वो बहुत समझदार है तो वो उधार लेना बंद कर देता। राम भरोसा उसे अपने यहाँ काम करने का ऑफ़र भी देता है, लेकिन बिज्जू उसे भी मना कर देता क्योंकि उसे अपनी माँ की बहुत सारी मदद करनी होती है। तो इस बीच राम भरोसा अपनी दुकान में एक नया लड़का काम पर रखता है और उसका नाम रहता है राजा राम। अब एक दिन की बात है, राजा राम और राम भरोसा दोनों अपने दुकान में काम कर रहे थे। उसी समय बिन्या अपना छाता लिए राम भरोसा के दुकान के आगे से गुजरती है और राम भरोसा उस छाते की तरफ वापस से देखने लगता है। तो इस पर राजा राम पूछता है कि आखिर क्या बात है, और राम भरोसा बताता है कि उसे वो छाता बहुत पसंद है। राजा राम ऑफर करता है कि वो छाता चुरा लेगा, बिन्या से छाता चुरा कर राम भरोसा को ला कर देगा अगर बदले में उसे तीन रुपए दे दिए जाएं। पहले तो राम भरोसा इस बात के लिए रेडी नहीं होता, लेकिन आखिरकार वो अंत में मान जाता है। राजा राम उस छाते को चुराने की कोशिश करता है, लेकिन बिन्या उसे देख लेती है और उसके पीछे दौड़ती है। रास्ते में उसे बिज्जू भी मिल जाता है और दोनों भाई बहन आखिरकार राजा राम को पकड़ लेते हैं। जब राजा राम चोरी करते हुए पकड़ा जाता है तो वो पूरा इल्ज़ाम जो है राम भरोसा के ऊपर डाल देता है, ये कहकर कि उसने मुझसे कहा कि अगर मैं छाता नहीं चुराऊंगा तो वो मुझे नौकरी से निकाल देगा। और इसी के साथ पूरे गांव में राम भरोसा की बहुत ज़्यादा बेइज्जती हो जाती है। सबको पता चल जाता है कि वो एक छोटी बच्ची का छाता चोरी करने की कोशिश कर रहा था और अब कोई भी उसकी दुकान पर नहीं जाना चाहता। सब उससे दूर भागते हैं और उसकी जो कमाई है वो बहुत ज़्यादा नीचे जा चुकी है।
अब ये सारी चीज़ें जो है वो बिनिया देखती है। वो देखती है कि कितना राम भरोसा दुखी रहता है, सब उसके आसपास जाना छोड़ चुके हैं और उसे बड़ा बुरा लगता है राम भरोसा के लिए। तो दो हफ़्ते तक जब वो देखती है कि राम भरोसा के पास कोई कस्टमर नहीं गया तो आखिरकार वो खुद वहाँ जाती है एक चॉकलेट खरीदने। वो वहाँ जाकर उस राम भरोसा को एक कॉइन देती है और एक चॉकलेट खरीदती है। राम भरोसा को पहले तो शक होता है कि शायद ये कॉइन नकली होगा या शायद बिन्या उसका मजाक उड़ाने आई है, लेकिन बिन्या सिर्फ़ कॉइन देती है और चॉकलेट खरीद कर वहाँ से चली जाती है। अब जब वो चली जाती है तो राम भरोसा की नज़र पड़ती है उस अम्ब्रेला पर। बिन्या अपना अम्ब्रेला उसकी दुकान में भूल चुकी होती है। जब राम भरोसा वो अम्ब्रेला, वो छाता उठाता है तो उसे लगता है कि मैंने इसी अम्ब्रेला के लिए इतनी सारी मुश्किलें सही, इतना मेरा नाम बदनाम हुआ, लेकिन ये सिर्फ़ एक मामूली अम्ब्रेला है और इसमें ऐसी कोई ख़ास बात नहीं। तो वो जल्दी से दौड़कर बिनिया के पास जाता है उसे उसका अम्ब्रेला लौटाने के लिए, लेकिन बिनिया कहती है कि एक अम्ब्रेला ही सब कुछ नहीं होता और मुझे ये नहीं चाहिए, आप इसे रख लो। और ऐसा करके वो बिना उस अम्ब्रेला के ही अपने घर लौट जाती है। वो अपनी फैमिली में, अपने गाँव में, अपने आसपास की सराउंडिंग्स की खूबसूरती में ही खुश है। अब उसे वो अम्ब्रेला नहीं चाहिए। तो अब ये अम्ब्रेला जो है वो राम भरोसा रख लेता है और दोबारा से जो उसकी लाइफ है वो खुशियों से भर जाती है। लोग वापस से उसकी दुकान में आने लगते हैं, ये जानकर कि बिनिया ने उसे माफ़ कर दिया और धीरे धीरे जो उसका धंधा है वो वापस से चालू हो जाता। साथ ही ये जो छाता है वो अब अपने लिए नहीं रखता, वो छाता वो अपनी दुकान के सामने खोल कर रखता है और जो लोग चाहें वो उस छाते का इस्तेमाल कर सकते हैं। हमेशा राम भरोसा अब खुश रहता है और धीरे धीरे पूरा गाँव इस इंसिडेंट को भूल भी जाता है। अब कुछ दिन के बाद पहाड़ों पर बर्फ़ पड़ती है और एक भालू खाने की तलाश में गाँव में आ जाता है। वो राम भरोसा के छत पर जो पंपकिन रहते हैं उसे चुराने की कोशिश करता है और ऐसा करने में उसका एक क्लॉ जो है वो वहीं उस दुकान के पास फंस जाता है, वहीं टूट कर गिर जाता है। सुबह जब राम भरोसा दुकान आता है तो उसे वो क्लॉ दिखता है, भालू का पंजा, बियर्स क्लॉ, और वो डिसाइड करता है कि वो इसका एक पेंडेंट बनाएगा, क्योंकि जो बियर्स क्लॉ होता है, भालू का पंजा, वो एक लेपर्ड क्लॉ से भी ज़्यादा लकी माना जाता है। तो वो शहर जाता है और उसका एक पेंडेंट बनवाता है सिल्वर में, और उस पेंडेंट को वो डिसाइड करता है कि वो बिनिया को देगा। वो बिनिया से कहता है कि तुमने मुझे अपना अम्ब्रेला दिया था, मैं तुम्हें ये गिफ्ट करना चाहता हूँ और तुम इसे हमेशा पहनना। और इस तरह से ये जो स्टोरी है ये एंड होती है। स्टोरी में बिनिया ने जहाँ राम भरोसा को अपना छाता दिया था, वहीं राम भरोसा ने वो कर्ज जो है वो चुका दिया बिनिया को उसको एक पेंडेंट देकर। और यहाँ फ्रेंड्स ये स्टोरी ख़त्म होती है। तो फ्रेंड्स ये थी Ruskin Bond की स्टोरी The Blue Umbrella. अगर आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर करिए।